Sir मैं जो करता हूँ वो कॉन्फिडेंस नहीं होता कि ये सही कर रहा हूँ कि गलत।
कॉन्फिडेंस नहीं होता। अगर मैं आपको सच बताऊं, सच मतलब झूठ नहीं बोलूंगा, क्योंकि मैंने आपको कहा है जो मैं बोलूंगा दिल से बोलूंगा, घुमा फिरा के नहीं, ये सोच के नहीं कि मैं सही बोल रहा हूँ या गलत बोल रहा हूँ। आज मैं भी लाइफ में इतनी सारी चीजें करता हूँ, आज भी इतना सब करने के बाद भी, और कई बार मुझे भी कॉन्फिडेंस नहीं होता कि वो मैं जो कर रहा हूँ वो सही है या गलत है। मतलब अगर कोई भी आपको ये बोलता है ना कि मैं ये चीज कर रहा हूँ और मैं हर चीज में पूरा कॉन्फिडेंट हूँ, तो वो झूठ बोल रहा है आपको। कोई भी आदमी किसी भी लेवल पे हो, कॉन्फिडेंस की कमी सबके अंदर है। और वो कॉन्फिडेंस कब आता है, अगर मैं आपको एग्जैक्टली बताऊं, ये बहुत ब्रॉड वैसे क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको एक किसी सिचुएशन के अंदर बता देता हूं कि कैसे आता है कॉन्फिडेंस। पहले किसी भी चीज को आप छोटे से छोटे लेवल पे सोचो कि आप क्या कर सकते हो, छोटे से छोटे लेवल पे, और उसको कर दो। वहां कॉन्फिडेंस की कोई जरूरत नहीं है, ना कोई प्रॉब्लम है। Everybody agrees, yes और नो? यस। फॉर एग्जाम्पल, आपको क्या क्या करना चाहते हो आप लाइफ में? What is it that you want to do? Army में जाना चाहते हो, ओके। सो देखो, if you want to go in army, तो आर्मी का सबसे पहला स्टेप क्या है? सबसे पहला क्या है कि आर्मी के बारे में पढ़ने लग जाओ। उसमें तो कॉन्फिडेंस की कोई जरूरत ही नहीं है। जैसे जैसे आप और उसके अंदर जाते जाओगे जाते जाओगे, आप केस स्टडीज पढ़ोगे, आप लोगों की पढ़ोगे कि वो कैसे, फॉर एग्जाम्पल आपके जैसे ही कुछ लोग किस तरीके से कहां कहां से निकल करके कैसे आर्मी में गए, क्या किया उन लोगों ने। तो एक ऐसी स्टेज आएगी जब अंदर से आपकी आवाज आने लग जाएगी, जिसको हम इंस्पिरेशन बोलते हैं। और जिस दिन वो आ गई तो आप चाहोगे भी तो अपने आप को रोक नहीं पाओगे। ज्यादातर लोग ना उस स्टेज तक पहुंचते नहीं है, पहले ही करने की कोशिश कर रहे होते हैं, उसको बोलते हैं मोटिवेशन। फॉर एग्जाम्पल, आप देखते होगे कि कई बार कुछ करने का मन करता है और उस टाइम तो बड़ा होता है कि यार करना है करना है करना है, एकदम से चार्ज अप हुए। सपोज इस सेशन से निकलने के बाद एकदम से चार्ज अप हुए और जा करके बोला कि यार मैं देख कल ही करता हूँ, कल ही करता हूँ, 4 दिन बाद बैक टू नॉर्मल लाइफ, वापस से हम उसी सिचुएशन में पहुंच गए, क्योंकि that is called motivation. अभी अंदर से आवाज नहीं आई है, वो एक हल्का सा एक स्पार्क हुआ और आपने कहा कि करना है करना है करना है, जितनी तेजी से ऊपर उठे उतनी तेजी से नीचे भी आ गए। तो आपको पहले अपने आप को इस तरीके से तैयार करना है कि अंदर से ऐसी एक अर्ज आए कि वो मोटिवेशन इंस्पिरेशन में कन्वर्ट हो जाए। देखो मोटिवेशन में और इंस्पिरेशन में क्या फर्क है। मोटिवेशन में है कि आप करना चाहते हो लेकिन कोई है जो आपको रोक रहा है और आप आगे नहीं बढ़ पा रहे। इंस्पिरेशन में क्या होता है कि आप अपने आप को रोकना चाह रहे हो कि यार मैं किसी तरीके से रुक जाऊं, मैं नहीं करूंगा, मैं आर्मी में नहीं जाना चाहता, लेकिन फिर भी आप नहीं रोक पाओ अपने आप को। That is called inspiration. और जिस दिन वो स्टेज आ गई ना, तो उस दिन बाकी सब चीजें अपने आप आ जाएंगी, कॉन्फिडेंस अपने आप आ जाएगा, सब कुछ अपने आप आ जाएगा। That is the answer to that particular question. Next one.